हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट में हम देखने वाले हैं विज्ञान के 25 प्लस ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि अलग-अलग एग्जाम में पिछले 15-20 सालों से लगातार पूछे जा रहे हैं। तो आप इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइए और 25 में से आप कितने सही कर पा रहे हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं डेली आपको ऑनलाइन टेस्ट की वीडियो, साथ ही साथ मैं तो रीजनिंग की वीडियो मिलती रहे, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुँचना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको लगता है कि कुछ आपकी हेल्प हो रही है और मैं आपकी कुछ हेल्प कर रहा हूं तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलते रहे आपके लिए डेली वीडियो बनाने के लिए। और अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके। दोस्तों जितने भी टेस्ट अभी तक मैंने अपलोड किए हैं उनकी एक प्लेलिस्ट बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप वो सारे टेस्ट देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टेस्ट है। आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे, उस पाँच से छः सेकंड में आप नीचे कमेंट बॉक्स में उसी क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, परमाणु बम की खोज किसने की थी? तो इसमें से बस आपको इतना बताना है कि ए बी सी डी कौन सा राइट रहेगा, नीचे लिख दीजिए बस। दोस्तों बिल्कुल सही, अगर आपने पहले का राइट आंसर ऑप्शन ए लगाया तो very good right answer A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो बिल्कुल सही है, दूसरे का भी राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में विलय होता है? तो कौन सा ऑप्शन रहेगा जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बिल्कुल सही, option C is the right answer. Question number four, कशिश का तेल कहलाता है। वेरी गुड, अगर आप ऑप्शन डी लगा रहे तो very good right answer D हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, हीटर के तार किस चीज़ के बने होते हैं? देखिए तार है भैया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, गाय का गर्भकाल कितने दिनों का होता है? वेरी गुड दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं तो very good right answer A हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस शीतलन कर, करता है या करती है?
वेरी गुड, सेवन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, दही का जमना कौन सी प्रतिक्रिया है? दोस्तों टेस्ट को एंड तक जरूर लगाइएगा क्योंकि आपको बताऊंगा कि कहाँ से आपको पीडीएफ मिलेगी और क्या-क्या बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर बिल्कुल सही है, option B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मानव शरीर में कौन सा रक्त ग्रुप प्राय अधिक पाया जाता है? यानी कि सबसे ज़्यादा कौन सा ब्लड ग्रुप पाया जाता है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है, बी है, सी है या डी है। कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिए। Very good, right answer option B हो जाएगा अगर आप बी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, जल का हिमांक यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट है कितने डिग्री सेल्सियस पर पानी जमना मतलब फ्रीजिंग होना स्टार्ट हो जाता है? वेरी गुड, देखिए option A is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो बस आपको इतना लिखना है कि ए हो आंसर है, बी है, सी है, डी है। वेरी गुड, अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं तो very good, right answer A हो जाएगा। ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ पसली कितनी हो जाएगी, ये आपकी ट्वेंटी फोर हो जाएगी। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि कितनी होती है, तो ट्वेंटी फोर हो जाएगी ऑब्वियसली। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मानव में कुल कितने प्रकार के दांत होते हैं? Very good, question number twelve का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मानव शरीर में सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, शरीर का कौन सा अंग कभी आराम नहीं करता है? तो सभी को पता होगा ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगर हार्ट ही आराम कर दे तो सब कुछ आराम हो जाएगा, तो डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। ठीक है, हार्ट कभी आराम नहीं करता, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये धड़कता ही रहता है, यानी कि अपना काम करता रहता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सामान्य रक्तदाब होता है। Very good, right answer A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से किसके जलने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है?
तो दोस्तों बिल्कुल सही, option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेवनटीन है, सामान्य नमक का सूत्र क्या है? तो बिल्कुल सही है, सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, पेड़ की आयु ज्ञात की जाती है। तो बिल्कुल सही, यहाँ पे एटीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, पेस मेकर संबंधित है। तो दोस्तों बिल्कुल सही, नाइनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रकृति में पाए जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो जल्दी से बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में। वेरी गुड, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्वेंटी वन है, वायु दाब को मापने वाला यंत्र कौन सा है? दोस्तों बिल्कुल सही, ट्वेंटी वन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ध्वनि सर्वाधिक गति से चलती है, किसमें सबसे अधिक चलेगी? तो option A B C D में से कौन सा रहेगा राइट, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। दोस्तों अगर टेस्ट अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वेरी गुड, ट्वेंटी टू का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। ट्वेंटी थ्री है आपका, रबर को कट, अ, कड़क करने के लिए उसके साथ किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो दोस्तों बिल्कुल <clears throat> सॉरी बिल्कुल सही है आप, अगर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, किस धातु को नोबेल धातु कहते हैं? वेरी गुड, ट्वेंटी फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ट्वेंटी फाइव है, पेप्सिन खाली स्थान का उदाहरण है। देखिए शायद इसमें थर्टी क्वेश्चन है, ठीक है, वो सॉरी मैंने गलती वहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिख दिया, थर्टी क्वेश्चन है भाई इसमें, ठीक है। तो अच्छा है आपके लिए, और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर बिल्कुल सही है अगर आप ऑप्शन ए लगा रहे हैं, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स, हमारे शरीर में नमक की मात्रा कितनी होती है? तो जल्दी से बताइए ए बी सी डी में से कौन सा राइट रहेगा।
वेरी गुड, अगर आप राइट आंसर ए लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। 27, नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तो 27 का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है। मतलब हम ये भी बोल सकते सबसे मजबूत कौन सी हड्डी होती है? तो बिल्कुल सही है आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 29 का राइट आंसर बताइए। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? बिल्कुल सही, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो very good, right answer C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो सभी को पता होगा यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों आपका स्कोर क्या रहा है आज का, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सारे आंसर ये मैंने यहाँ पे।